मुझा नमस्कार मैं हूँ अलुज मिस्रा और आप देख रहे हैं SPN 9 News आज इस खबर पे मैं चर्चा करने वाला हूँ वो खबर है आजम खान और जया प्रदा से जोड़ी है हाला कि जया प्रदा फिल्मी दुनिया से आती है आजम खान राजनीतिक शित्र से आती है आजम खान का एक अलग अंदाज है और जैप्रदा का एक अलग अंदाज है क्योंकि खूपसूरती सिर्फ आप अगर अंदाजा लगाएं तो फिल्म अंड़ेश्ट्री में भी चलती है और आप राजनीतिक अगर पहलू की बात करेंगे तो राजनीतिक शेत्र में सिर्फ पताना बाना है आपकी लीडर शक्ति है उसे दिखा जाता है लेकिन जिस तरीके से जैप्रदा ने आजम खान की उपर पदमावत के फिल्म के खिलजी की तुलना कर दी है उनसे और फिर पलटवार जब जैप्रदा ने आजम खान ने पलटवार जब जैप्रदा पर किया त अगर नाचने गाने वालों के मुहे में लगने लगूँगा तो फिर राजनीती कैसे होगी खेर अगर सامने वाला कोई बयान इस तरीके का देता है और उस पर पलटवार किया जाता है तो उसमें पलटवार में या फिर यू कहें कि जो कटाक्श किया गया है उसमें बदले की भावना दिखाई देती है जिस तरीके से जय प्रदा ने कहा कि जब मैं चुनाओं लड़ती थी रामपुर से तब आजम खान ने मुझे लेकर मेरी तस्वीरों को लेकर और मुझे लेकर के कई ऐसे आपत्ति जनक चीजें वहां पेश्की जनता की बीच जहां मेरी जम करके ख परेशान भी किया गया क्यूंकि जैप्रदा और आजम खान की अगर केमिस्ट्री के अगर आप बात करें तो जैप्रदा सपा में थी लेकिन कुछ कारण बस उनको दोहजार दस के करीब निकाल भी दिया गया था और इसके बाद में अमर सिंग के कहा जाता है की जैप्रदा जो है वो अमर सिंग के बहुत करीबी है भाला कि अमर सिंग को भी सपासे निकाल दिया गया था और फिर दूसरी पार्टी में जया पर दानी जोईन की दूसरी पार्टी जोईन करने के बाद कही ना कहीं सपा पर हमेशा हमला बार रहीं लेकिन जिस तरीके से आजम खान की तुलना जयाप्रदा नहीं खिलजी से किये क्योंकि बहुत ही अगर मुद्य को देखा जाए कि सायद ही एक मौका था जयाप्रदा के लिए बहतर क्योंकि रामपूर में जब वो चुनाओ लड़ती थी तब आजम खान के द्वारा उनको बहुत ही जादा परेशान किया गया था और वही कहीं न कहीं परेशान ही वो कहती है हसाब तोर पर कि जब मैं पदमावत फिल्म देख रही थी तब जो खिलजी का जो रोल था उस रोल का जब मैंने देखा उस रोल को देखा तो लगा कि आजम खान और खिलजी में कोई अंतर नहीं है जब ये बयान जनता या फिर राम लोगों की बीच आया जब आजम खा के कानों तक बयान पहुचा, तो इस बयान ने कुछ और ही रुख अपना लिया, ये बयान उस हरि तक पहुंच गया है, जहां राजनीतित कि गल्यारों में कही न कहीं खाहकार मचा हुआ है कि कई लोग है जो इस तर्क से सहमत है और कई ऐसे लोग है जो इस तर्क से सहमत नहीं है क्योंकि राजनीती सिर्फ उस चीज की हो रही है जहां सिर्फ किसी मुद्दों का जिक्र नहीं होता है सिर्फ राजनीती उस पायदान पर आकट टिक गई है जहां सिर्फ पलटवार परसनल लाइब को लेकर होते हैं पलटवार राजनीती के उस ओजे पन से होते हैं जहां राजनीती नहीं सिर्फ ऐसी लड़ाई लड़ी जा रही है जो राजनीती से बहुत दूर जा जुकी है क्योंकि अगर खुशी तब होती है अगर राजनीती में ऐसी लड़ाई लड़ी जाए जहां सिर्फ और सिर्फ ऐसे पहलू हूँ जहां विकास के रास्ते की बात हो जहां कोई लेड़ी जहां कोई आदमी अस्पताल में मर रहा है तो वहां किसकी जिम्मेदारी बानती है इस पर चर्चा होगी बात चीत हुई और आजम खान ने इस पर क्या पलटवार किया है आई देखते हैं इस रिपोर्ट में उत्रप्रदेश के जनपद मुरादाबाद में बिलारी विधानसवा से सपा विधायक फमीम द्वारा आयूजित की कारिकरम में सपा की कद्दा वरनीता और पूर केबिनि आजम खान ने शिर्कत की इस दौरान मन्ज से बोलती हुए आजम खान ने दो बार पूर सानसद रामपुर जय प्रदा के बयान पर कटाक्षिया कि नाचने गाने वालों के लिए भाडवी रास्नियों के लिए हम क्यों अपना दिल जलाएं चलें नजम पैदा करो गुर्बानी का ज़स्वा पैदा करो फुर्टू तो फोड़ी दरबार निखी जाता लेकिन हमें यहां से फट दर बखा जाना पड़ गया सिर्फ उन लोगों की तरफ से जिन्होंने नजम को अपने जिन्दे की का हिस्सा नहीं बना रख रहे मैं खास तरुसे सियस्टानों से और सियस्टानों के साथियों से कहना चाहता हूँ कि अगर हम अपने आप को एक बेतर इंसान के तौर पर पेश नहीं करेंगे तो लोग सियस्टानों से नफ़त करने लगेंगे और सियस्टानों चाहेंगे हालाथ आपके सामने हैं मशायर में शौराएक्राम यकीन अर्ट है हालाथ की अकसीख करेंगे और टalam की जिन्मड़ादी है ठैए ज जाहिँ वो नौल निगार हो साना निगार हो कहानी दिखने वाले यहां द के फिलमे माणने वाले शायर हो वो वक्त और हालाद के पेशे नजर अपना कलाम पेश करें और लोगों को नए रास्ते की तरफ लेकर चखें वो कौन सी फिल्माई ती थी? पदमावड पदमावड इस से पहले कौन सी आई ती थी फिल्म? बाजी आओ मस्तानी बताओ नाम लो तो दिल में खुदबुद होने लगती है बाजी राओ मस्तानी मसल्माई थी फिल्में और उससे जो इश्टा नदा था वो हिंदू था लेकिन किसी मसल्माई ने इतराज नहीं किया मुगयाजम बनी शेहजाद ये सलीम का इश्ट अनारकरी से निखाया गया तारीख ये उसका जिकर तक नहीं है किसी मसल्माई को बुरा नहीं लगा अरे नाचने गाने वालों के लिए भाइड़मी रास्टियों के लिए हम काहे अपना दिल जलाने चलेगे पदमावद भई सुना है पदमावद ने खिल्दी के आने से पहले दुनिया छोड़ी मगर अभी एक औरत में एक नाचने वाली में खादी के बारे में कुछ कहा है अब बताओ नाचने गाने वालों के मू लगेंगे तो सियस्ट कैसे करेंगे ऐसी निखाल प्रिश करो कि लोग तुम्हें अपना बनाने के लिए मजबूर हो जाए वह उन्होंने कहा कि पदमावद फिल्म बनी हमने सुना है कि खिल्दी का रोल बहुत बुरा है मगर अभी एक औरत ने एक नाचने वाली ने खादीम के बारे में कुछ कहा है अब बताओ नाचने गाने वालों के मुह लगना है तो सियासत कैसे करेंगे ऐसे मिसाल पेस करो कि लोग तुम्हें अपना बनाने के लिए मजबूर हो जाए जब मीडिया ने गोरकपुर चुनाओ को लेकर सवाल किया तो आजम खान ने पूरी मीडिया को पूजी पती का साथी बताते हुए कहा कि अगर नहीं हो तो छोड़ दो नौकरी आजाओ मारे साथ यूंस्टी चलाता हूँ मर्टिकल कॉलिज बनाया है सबका सही योगती पहीं साथ के सुर्फूर करिया था समाजवादी पार्टी के वरिष्ट नेता आजम खान ने मशूर फिल्म अभनित्री और पूर सांसा जयाप्रदा पर कड़ा पलटवार किया है आजम ने कहा कि जयाप्रदा कौन है वे नाचने गाने वालों के मुझे नहीं लगा करते बतादी कि जयाप्रदा ने आजम खान की तुलना पदमावत फिल्म की करदार खिलजे से की थी आजम ने कहा कि मैं इन दुनों सिक्षा की शित्र में व्यस्त हूँ मेरे पास इस तरह कि लोगों की बातों का जबाब देने का वक्त नहीं है मेरा फोकस शात्रों की पढ़ाई में है मैं नाशने गाने वालों के मुझे नहीं लगूँगा यदि मैं ऐसा करूँगा तो फिर सियासत नहीं कर पाऊँगा दरसल जयाप्रदा ने शनिवार को दे गए एक बयान में कहा था कि पद्मावत फिल्म के अलाउदिन खिलजी को लेकर उन्हें आजम खान याद आ गए थी जब वे चुनाव लड़ रही थी तब आजम खान ने उन्हें भी बहुत प्रतानित किया था जयाप्रदा उत्तरप्रदेश के रामपुर सीट से SP के टिकट पर लोक सबाचनाव लड़ी थी वे सीट से 2004 से 2009 तक सांसद रही वे अमर सिंग की नजदी की मानी जाती है ममर सिंग को पार्टी विरूधी गद्वी दिन्हों के चलते 2010 में पार्टी से बाहर कर दिया गया था बाद में जयाप्रदा 2014 में बिजनौर से RLD के टिकट पर लोक सबाचनाव लड़ी थी लेकिन हार गई थी रामपुर से लोक सबाचनाव न लड़ने के सवाल पर उन्होंने कहा था कि वे आजम खान के कारण वहां से चनाव नहीं लड़ी थी रामपुर की जनता हमेशा उनके साथ खड़ी रही पार्टी के अंदर लोगों ने उनका विरोध किया इसके बावजूद वे चनाव जीती थी क्योंकि रामपुर की जनता ने उनका समर्थन किया पूर लोग सबा सांसा जैप्रदा और पूर मंतरी मुहमद आजम खान के तकल स्यासी रिष्टे शनिवार को एक बाट फिर सामने आए इस बार जैप्रदा ने एक नियू जैजैंसी को दिये बयान में आजम की तुलना पदमावत फिल्म के चरत खिलजी से की जैप्रदा के बयान को नियू जैजैंसी ने ट्वीट किया जैप्रदा ने पीड़ा जाहर करती हुए कहा कि रामपूर में लोग सबा चुनाओ की दौरान आजम ने खिलजी की तरह ही परिशान किया था जैप्रदा वर्स 2004 में 2009 में रामपूर के लोग सबा सदस रह चुकी है 2009 की लोग सबा चुनाओ में आजम उनका विरोध करते रही थे उस समय जैप्रदा ने आजम पर कई आरोप लगाए थे यहाँ तक कहा था कि आजम ने उनके असलील चित्र बटवाए जैप्रदा की अप्यूडा पदमावत फिल्म देखने के दौरान उभर आई जिस तरीके से आपने रिपोर्ट में देखा कि जैप्रदा के इलजाम लगाने के बावजूद बाद उनके कटाक्ष करने के बाद जब आजम खन के कानों तक यह बात पहुँची तो उन्होंने पलटवार किया वो भी नहीं चूके क्योंकि चूके क्यों राजनीती तो यही है अगर आपने कोई वार किया कोई तंज कसा तो सामने से भी बहुत शांदार जवाब आता है और यही जवाब कहीं न कहीं आजम खन ने जैप्रदा को दे दिया आजम खन ने भी कह दिया कि नचनिया आप नचनिया हूं और आप नचनिया की तरह रही है क्योंकि आजम खन का सीधे तोर पर कहना है कि नचनियों के मुए अगर हम लगेंगे तो राजनीती कैसे हुई अभी फिलाल में आजम खन सिख्षा के शेत्र में जड़े हुए हैं उस शिक्षा पर ध्याम दे रहे हैं उनका ऐसा कहने के मतलब था जब पत्रकारों ने उनसे पूछा कि गोरखपुर सीट और फूलपुर सीट में आप क्या कहना चाहते हों तो उन्होंने साब तोर पर कह दिया कि पत्रकारता को कहीं न कहीं उन्होंने कट घरे में खड़ा कर दिया और पत्रकारता जो रिपोर्टर्स हैं जो पत्रकार बंधू हैं उनसे साब तोर पर कह दिया कि आप पत्रकारता छोड़ दीजिए और हमारे साथ आजाएए फ़लाल आजम खान के इन बयानों को कोई नए तरीके से लेना जाहरी सी बात कोई नहीं लेगा क्योंकि कहीं न कहीं ऐसी चीजें अपनाते रहें आज के लिए तना ही कल फिर मुलाकात हुए किसी नहीं बुद्धे के साथ तब तक लिए नमस्कार कर दो कर दो